hello friends, कैसे हो आप लोग। मैं rahul और sports knowledge में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों aaj main aapko इस video में बताऊंगा कि आप फेदर वाली shuttlecock होती है वो जो ख़राब हो जाती है, इसमें क्या क्या ख़राब होता है ज़्यादातर, और आप उसे घर पर कैसे ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ। देखो shuttlecock को देखिए ये क्या क्या कंडीशन आती है। देखो इसकी जो शेप है पर ये लूज़ हो जाता है, कभी कभार ये लूज़ हो जाता है, ये इस तरीके से बाहर निकल जाता है। तो आप इसे कैसे करें, तो सबसे पहले तो आप जो इसके यहाँ पर ये है ना तार, ये धग्गे हैं, इसे कैंची से की चीज़ से हिला लें हल्का सा, ताकि अंदर जाने में आसानी हो जाए। अंदर से बाहर से दोनों तरफ से हिला लें। और देखिए ये अंदर इसका होल हुआ हुआ है, देख सकते हो आप। इस होल में नीचे से पकड़ना है और ऊपर को उठा कर अंदर को सीधे बिल्कुल कर देना है। ये देखिए, और यहाँ पर मतलब अभी पूरा अंदर नहीं करना, अभी हम यहाँ पर थोड़ा ऊपर उठा रखा है। एक एल्फी लेते हैं, आप घर बैठे इसे रिपेयर कर सकते हो बहुत ही आसानी से। और इसके जो अंदर वाला होल है बिल्कुल उसके करीब में डालना, अंदर कोने पे ही एक बूंद डाल देनी है। देखिए हमने डाल दी है, और उसे डालते ही तुरंत इसे नीचे कर देंगे। अब ये एकदम फिट हो गई है, देख सकते हो आप। पहली कंडीशन तो ये हो, ये आपके एक हो गई, चाहे आपके मतलब दो भी हो तीन भी हो, सब ऐसी इसी तरह से आप कर सकते हो घर पर ही। देखिए अब ये हिल भी नहीं रही, पक्की हो गई एकदम। अब दूसरा एक ही आता है, देखो आपका ये तो एक कभी कभार ऐसा होता है, देखो पर ये है टूट जाता है, मुड़ के मुड़ जाता है, टूट जाता है, आप देख सकते हो। देखिए दिखा देता हूँ मैं, देखो अंदर से भी ये हो रहा, ये पर टूट जाता है। देखो अब सबसे पहले इस पर को हमें निकालना है, इस वाले पर को। आपकी जो ख़राब shuttlecock हो जाती है ज़्यादा ही, उसकी आप जो जो उसके पर सही होते हैं वो आप निकाल के रख लेना। मैंने भी सबसे पहले मैं आपको ये निकाल लेता हूँ, फिर से हम दोबारा जो है इसके तार हिलाएंगे, ये धागे, ताकि निकालने में थोड़ी आसानी हो अंदर से भी। फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसी तरह की इंटरेस्टिंग video मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। और आपको video kaisi lagi comment Karke ज़रूर बताना। अब ये इसे यहाँ से खींचेंगे, थोड़ा हिलाना है क्योंकि फेविकोल से मजबूत होती है, चिपकी हुई एकदम। टाइट से पकड़ना है और इसे आगे पीछे करके यूँ करके हिलाना है। धागे हमने लूज़ कर लिए थे। ये देखिए ये निकल चुकी है यहाँ से। तो फ्रेंड्स देखिए, आप देख सकते हो इसका कोना आ चुका है। अब हमें करना क्या है, इस शेप को ऊपर ऊपर की ओर हम नहीं खींचेंगे क्योंकि इसकी धागे की लाइन सारी बिगड़ सकती है। इसे हम कैंची से काट देंगे, यहाँ से यहाँ से काट देंगे और नीचे वाले इससे काट देंगे। अब हमें आराम से ही, ये देखिए बहुत ही प्यार से निकल गया है। ये देखिए इन्हें सेट कर लेते हम। और एक पुरानी जो है shuttlecock में से देखो मैंने निकाल ली थी इसकी शेप, आप देख सकते हो। अब सबसे पहले हमें माचिस की तिल्ली ले लेते हैं। देखिए ये तिल्ली है माचिस की, इसके जो धागों के होल हैं देखिए आप देख सकते हो, दिखा सकता हूँ अगर आपको दिख रहे हो। हाँ देखो ये हो रहे दो होल है। इसे हम पहले तिल्ली डाल के थोड़ी होल को बड़ा कर लेते हैं ताकि सेप जाने में बहुत आसानी हो जाए। पहले मैं कैंची से कर लेता हूँ हल्का सा। बस ये देखिए बड़ी आराम से करना होता है, जल्दी से जा नहीं पाती इसमें। देख सकते हो मैंने कर लिया है। नीचे वाले होल में थोड़ी दिक्कत होती है पर हो जाता है। ये देखिए नीचे वाले में भी कर दिया है। अब हम इस शेप को जो है इसके अंदर पिरोते हैं। इसकी नोकीली है तो देख के करना पड़ता है, इसकी नोक जो है अंदर को कर दो। देखिए ये जा रही है अंदर, ये देखिए दोनों तरफ अंदर कर दिया है बिल्कुल आराम से। अब इसके जो होल है नीचे वाला इसके अंदर हम लगा देंगे, थोड़ी ऊपर रखेंगे और एक बूंद फेविकोल वहीं डालेंगे इसकी जड़ में ही, और इसे तुरंत नीचे करनी है हमें, नहीं तो चिपक सकती है जल्दी।
चिपक गई, देख सकते हो आप। और दूसरा इसके जो होल हमने हिलाए थे इस पर भी थोड़ी थोड़ी हम डाल देते हैं, हल्की हल्की बिल्कुल, जिससे इसकी पकड़ और मजबूत हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हो शेप बिल्कुल फिट हो गई है। आपकी चाहे दो पर हो रहे हो, तीन पर हो रहे हो, आप इसी तरह से आप कर सकते हो इसे रिपेयर। और दूसरा इसके जो काग ये तो हो जाता है जिसका जिसका काग पूरा टूट जाता है तो फिर आपका ये यूज़ में नहीं हो सकती, खेलने लायक नहीं हो सकती, क्योंकि इसके सारे पर निकालना बहुत वो हैं और एकदम लग भी नहीं पाएंगे। दो चार पाँच पर हो सकते हैं, आप लगा लो बहुत ही आसानी से। तो आप इसी तरह से आप लगा सकते हो, घर पे रिपेयर कर सकते हो। ये video उनके लिए है जिन पे थोड़ा कुछ बजट नहीं होता और खेलने के थोड़े शौकीन होता है, तो आप इसी तरह से रिपेयर कर कर आप खेल सकते हो। आप ये कई मैच आपके खेल लेगी। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको video अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना।
फ्रेंड्स, आपकी जो shuttlecock ख़राब हो जाती है उनमें से कुछ पर सही भी होते हैं, उन सही परों को निकाल कर आप रिपेयर में यूज़ कर सकते हो।
मिलते हैं फिर अगली video में, तब तक के लिए बाय बाय।